मिलियनेर का मुंग डाल ग्रीन दोसा कासी के गाउ में कुछ बिजनेस करने वाले एक बैठक लगाए थे उनका चेर्मेन धनुझे देखिए फ्रेंड्स, हम सब मेंसे अब एक नया चेर्मेन को चुनने का वक्त आ गया है आप मेंसे बहुत सारे इस चेर के लिए कोशिश कर रहे है कहकर मुझे अच्चे से पता है ऐसे मैं भी मेरा बेटा विक्रम को इस चेर्मेन पोस्ट के लिए प्रपोस कर रहा हूँ उसके लिए आप क्या कहते है पूचा तब त्रिपाटी कहकर एक बिजनेस में देखिए धनजय जी आपका इस बिजनेस में बहुत सारे शेर होंगे लेकिन आप जो कर रहे है वो सही नहीं है कौन सा भी अनुबव नहीं रहने वाला आपका बेटे को कैवल आपका बारिश होने के नातिर उसको चेर्मेन पोस्ट के लिए प्रपोस करना ठीक नहीं है कहा उससे 50% ज्यादा फाइदा में उस व्यापार को चला कर दिखाना होगा तभी वो एक बिजनेस मेंन का काबिल बनेगा और एक बात कल ही मेरा बेटा विक्रम घर से बाहर जाने के लिए तयार हो गया है कहा अगले दिन विक्रम वो अकेला ही एक दूरवत्ती गाउ में गया वो देखकर त्रिपाटी और उसका अनुगामी उसका पीचा किये उस गाउ में जाकर विक्रम एक घर को किराया पर लिया बाद में एक हफता तक गाउ भर गूम कर देखा लोग ज्यादा जाने वाले एक होटल के सामने एक चोटा सा होटल लगा कर उदर मूंग डाल दोसा बना कर बेचना शुरू किया कभी कभी ये क्या दो लोग आकर खाने लगे लेकिन लोग ज्यादा नहीं आने के वज़े से एक चोटा सा माइक लेकर लोग उनसे विक्रम देखिए फ्रेंड्स हमें प्रकृती देने वाला एक अद्बुत चीज ये मूंग डाल है इसे हम कम नजर से देखते हैं लेकिन इसमें अद्बुत फाइबर, विटमिन्स सब कुछ रहता है इसको हर रोज खाने से अपच, ग्यास का प्राबलम, शुगर, ऐसे एक नहीं कई तरीके के बिमारिया कम हो जाते हैं आपका सहत दस गुनाब बर जाता है कहा तब लोगों को उसका बाते अच्चा लगकर एक ही बार उसके उपर गिरकर मूंग डाल दोसा खरीदना शुरू किये विक्रम भी उनको अच्चा गुनवत्ता वाला मूंग डाल दोसा बना कर देने लगा वो देखकर उस रात को त्रिपाटी सामने वाला होटल चराने वाला बद्री के पास जाकर उसको पैसे देकर कैसे भी विक्रम का धंदा को गिराने के लिए कहा उसके लिए बद्री सेर आपने बात बता दिया है न अब मैं क्या कर सकता हूँ दिखाता हूँ कल से मेभी मूंग डाल दोसा बनाता हूँ उसमें सब वेरेटी लगाता हूँ मेरा इस जटके से वो विक्रम इस गाओं चोड़कर भाड़ जाएगा सेर कहा अगले दिन से बद्री वो हर रोज बनाने वाला इडली दोसा सब कुछ चोड़कर वो भी केवल मूंग डाल दोसा बनाना शुरू किया लेकिन लोग कोई भी बद्री के पास नहीं आ रहे थे और विक्रम के पास तो अगल बगल गाओं में से लोग ज्यादा आकर खाने लगे ये देखकर बद्री गुस्सा होकर अरे ओरे तुम हमारे गाओं वाले ही की नहीं? मैं भी मूंग डाल दोसा बना रहा हूँ लेकिन मेरे पास क्यूं नहीं आ रहे है? तुम सब लोग अच्चे नहीं हो कहा तब गाओं में एक आदमी अरे ओ नालाइक तुम विक्रम बाबु से तुलना कर रहे हो? तुम हारा जिन्दगी में कभी ऐसा एक अच्चा काम किये हो क्या? तब बद्री हैनान रहे गया बाद में गाओं के बाहर तरी पाटी से मिलकर बद्री कहकर रिपाटी का पैसे वापस करके चला गया बाद में विक्रम बहुत कम समय में ही उसका लक्षिका साधन किया बाद में उसका गाव में सब लोगों की आदर से विक्रम चेर्मन बन गया का हुआ नाय कुछ बाद में में आदर बっ